हेलो प्यारे बच्चों कैसे हैं आप सभी चलिए इस वीडियो में हम समझेंगे क्लास वन की वॉक्षीट नमबर 72 जो की 17 सितंबर 2021 की वॉक्षीट है और बेटा आज का सब्जेक्ट है mathematics याने की गनित यहाँ पे आप अपना नाम लिखेंगे और यहाँ आप अपनी teacher का नाम लिखेंगे ठीक है तो चलिए इस वॉक्षीट को स्टार्ट करते हैं संख्याओं वाली रेल गाड़ी आशु ने माचस की खाली डिब्यों को एकठा किया है वह उनसे रेल गाड़ी बनाना चाहता है उसने सभी डिब्यों को गिनने के लिए उन पर गिनती लिख दी है जब रेल गाड़ी बनाने लगा तो डिब्यां उलट पुलट हो गई चलिए रेल गाड़ी के डिब्यों सही संख्या के अनुसार लगाने में आशु की मदद कीजिए तो देखो आशु ने क्या किया माचस के बहुत सारे डिब्यों कठा किये और खाली डिब्यों पे कुछ क्या किया कि इनसे रेलगाडी तो बना दी पर अब हमें आशु की मदद करनी है उन डिब्बों में नंबर को सही तरीके से लगाने में ठीक है देखो पहला प्रश्ण है नीचे दी गई रेलगाडी में इंजन के साथ वाले डिब्बे पर लिखी संख्या के बाद कौन सी संख नंबर हमें दे रखा है उसके बाद वाले डिब्बे पर क्या नंबर आएगा ये हमें बताना है खाली डिब्बे में संख्या लिखिए और अपनी कॉपी में भी संख्या वाली रेलगाडी बनाईए तो हमें क्या करना है सबसे पहले हम देखेंगे क्यूंकि यहां पर 10. ठीक है? अगली जो रेल गाड़ी है, उसमें पहले डिब्बे पे नमबर कितना लिखा है? 15 यानि की 15. तो इसके अगले डिब्बे पे कौन सा नमबर आएगा? 15 के बाद कौन सा नमबर आता है? 16, यानि की 16. ठीक है? अब यहाँ पे देखो, क्या नमबर है? 10 है, यानि की 10 है तो इसके बाद, next नमबर कौन सा आएगा? 11, यानि की 11, ठीक है? और यहाँ पे है 18, 18 तो इसके बाद, next नमबर क्या आएगा? 19, यानि की 19 तो यहाँ पे आगया 10 यहाँ पे आगया 16 यहां पर आगया 11 और यहां पर आगया 19 और अगर इसको इंग्लिश में बोलें तो 10, 16, 11 and 19 तो पहला प्रशन हमने हल कर दिया सही संख्याओं को इन बॉक्स में लिख लिया है अब हम देखते हैं दूसरा प्रशन अब देखो इसमें क्या कहा है कि जो ये इंजिन है इसका जो पहला वाला यानि इंजिन के जस्ट बाद में जो डिबबा है उसकी संख्याओं अब यहां पे नहीं लिखी है उसके बाद वाली संख्याओं लिखी हुई है तो हमें क्या करना है ये बताना है कि अगर यहां पे 7 नंबर यानि 7 है तो उसके एक पहले कौन सा नंबर आना च 4, 5, 6, 7 अगर हिंदी में बोले 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 तो 7 के पहले कौन सा नमबर है यहां पे? वो है 6 यानि की 6 तो यहां पे हम लिखेंगे 6 ठीक है? इसके बाद देखो यहां पे है 11 यानि की 11 तो 11 के जस्ट पहले कौन सा नमबर आता है? वो आता है 10 यानि की 10 ठीक है? उसके बाद यहां देखो है 19 यानि की 19 और 19 के जस्ट पहले कौन सा नमबर आता है? आता है 18 यानि की 18 और यह नमबर है 14 यानि की 14 इसके जस्ट पहले कौन सा नमबर आएगा? वो आ जाएगा 13 यानि की 13 ठीक है? तो इस तरीके से हमने दूसरा प्रश्ण भी हल कर लिया अब आपके parents के लिए यहां पे सुझाओ है कि rail गाड़ी के अलावा याता याद के अन्य साधनों के बारे में बच्चों से बादशीत कीजिए तो देखिए rail गाड़ी के बारे में तो हमने यहां पे पढ़ लिया है इसके अलावा आप दूसरी गाड़ीयों के बारे में बच्चों से बाच्चीत करेंगे उनके बारे में बच्चों को बताएंगे तो बेता यह थी हमारी आज की maths की वर्कशीट आई होप आपको यह वर्कशीट बहुत अच्छे से क्लियर हो चुकी होगी अगर आपको यह विडियो पसंद आई है तो इसको लाइक करें अपने फ्रेंज के साथ शेयर करें और इस चानल को सब्सक्राइब कर लें थैंक यू